Hi twelfth, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने share capital चैप्टर का वो थ्योरी पार्ट करने वाले हैं जो सबसे ज़्यादा हमें डिफिकल्ट लगता है और सबसे ज़्यादा एग्जाम्स में पूछा भी जाता है और सबसे ज़्यादा हमें कंफ्यूज भी करते हैं। वो गाइस सिर्फ दो वर्ड्स हैं, रिजर्व कैपिटल और कैपिटल रिजर्व, जो कि दिखने में सेम लगते हैं, बोलने में भी reserve capital and capital reserve same लगता है, बट मीनिंग बिल्कुल अलग है। वही आज हम सीखेंगे जो कि बहुत आसान है समझना। देखो, रिजर्व कैपिटल या कैपिटल रिजर्व दोनों में क्या डिफरेंस है गाइस? रिजर्व कैपिटल, रिजर्व मतलब सेव करना, आप कैपिटल को सेव कर रहे हो, तो यहाँ पे रिजर्व पहले आ रहा है ना, यानी कि आपने सेव कर रखी है क्या, कैपिटल, ठीक है। रिजर्व पहले आ रहा है तो रिजर्व मतलब सेव कर रखी है कैपिटल। अब ये कौन सी कैपिटल होती है गाइस? जो कंपनी जब बंद होने वाली होती है तभी मांगती है, उससे पहले कभी भी नहीं मांगती। सिर्फ कब मांगेगी? सिर्फ एक लाइफ टाइम में, सिर्फ एक बार जब वो बंद होने वाली होती है। So it is that part of capital which can not be called except in the event of winding up. जो पूरे लाइफ टाइम वो नहीं मांगती, कब मांगती है? बस वाइंडिंग अप के समय पर, जब वो बंद होने वाली होती है। और इट इज अनकॉल्ड कैपिटल, और इसको क्या कहा जाता है? अनकॉल्ड कैपिटल कहा जाता है। जबकि कैपिटल रिजर्व क्या होता है गाइस? कैपिटल यानी कि कैपिटल मतलब कैपिटल की सेविंग। अब कैपिटल की सेविंग क्या है गाइस? कि जब कंपनी बहुत ऐसे कैपिटल ट्रांजैक्शंस करती है, लाइक कोई एसेट था महंगा बेच दिया, लिया पंद्रह हज़ार का एसेट तीस हज़ार में बेच दिया, तो उसका वो काम नहीं था एसेट बेचना, बट उसकी मशीन बिक गई महंगे में, कोई बंदा बेवकूफ़ टकरा गया और महंगा ले गया, तो ये उसका कैपिटल प्रॉफिट है, क्योंकि नॉर्मल ट्रांजैक्शन से नहीं हुआ है, राइट। तो ये उसका कैपिटल प्रॉफिट है। जैसे आप शेयर के केस में पढ़ते हो, फोरफीचर के केस में पढ़ते हो ना, क्या हम कैपिटल रिजर्व में पैसा ट्रांसफर करते हैं, तो यानी कि नॉर्मल कोर्स में हमारा वो काम नहीं था, बट किसी शेयर होल्डर ने हमारा पैसा नहीं दिया तो हमने उसका पहले का पैसा जब्त कर लिया और कैपिटल रिजर्व में डाल दिया, तो that is called capital profit, ठीक है। तो उसे कैपिटल रिजर्व कहते हैं, यानी कि हम उस प्रॉफिट को रिजर्व में डाल देते हैं। So reserve set aside as out of capital profit, वो रिजर्व जो हम बनाते हैं कहाँ से? कैपिटल प्रॉफिट से। और कैपिटल प्रॉफिट किसे कहते हैं? जो भी अनयूजुअल ट्रांजैक्शन, कैपिटल ट्रांजैक्शन, जैसे एसेट महंगा बिक जाना, कोई भी ऐसी ट्रांजैक्शन से हमें होता है। It is that part of reserve which is not free for distribution as dividend. और ये ऐसा रिजर्व है, यानी कि आपने पैसा ज़रूर जोड़ रखा है, बट इसे आप अपने शेयर होल्डर्स में डिविडेंड के रूप में नहीं बांट सकते। नॉर्मल प्रॉफिट अगर जोड़ के रखो वो बांट देते हैं, बट इसे नहीं बांटते। इससे हम अपने लॉसेस, जो कैपिटल लॉस हो जाता है ना कई बार कि एसेट टूट गया, खराब हो गया, कैपिटल लॉसेस का भुगतान मतलब इससे कंपेंसेट करते हो। जैसे आपने कोई महंगी गाड़ी खरीदी, ठीक है, तो अगर जैसे वो और ज़्यादा महंगे दाम में बिक गई, बेनिफिट हो गया, लेकिन उस पैसे को संभाल के रखा दूसरी गाड़ी खरीदने के लिए, तो यानी कि इसका जो प्रॉफिट होता है वो इसी के लॉसेस में यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये कंसेप्ट क्लियर रखना। अब गाइज डिस्क्लोजर, रिजर्व कैपिटल हम बैलेंस शीट में नहीं शो करते, लेकिन कैपिटल रिजर्व को हम बैलेंस शीट में शो करते हैं रिजर्व एंड सरप्लस में, ठीक है। इसके बाद मैंडेटरी रिजर्व कैपिटल होना मैंडेटरी नहीं है गाइज, लेकिन कैपिटल रिजर्व होना, अगर आपको कैपिटल प्रॉफिट हुआ है तो you have to transfer in capital reserve, so it is appropriate, ठीक है। आप अप्रोप्रिएट करते हो अपने प्रॉफिट को ट्रांसफर करके कि ये वाला पार्ट तो हमें आगे के लिए बचा के रखना है, कहीं कैपिटल लॉस ना हो जाए हमें, तो उस तरीके से हम इसको देखते हैं, ठीक है। अब रिजोल्यूशन, रिजर्व कैपिटल के लिए रिजोल्यूशन रिक्वायर्ड होता है, लेकिन कैपिटल रिजर्व के लिए कोई भी रिजोल्यूशन नहीं, कोई आपको रिजोल्यूशन पास करने की जरूरत थोड़ी है पैसा जोड़ने के लिए। लेकिन अगर आप कोई ऐसी कैपिटल रख रहे हो जो आपसे जब बंद होगी कंपनी तब मांगेगी, तो उसके लिए आपको रिजोल्यूशन चाहिए। इसके बाद आता है गाइस कैपिटल लॉसेस। तो ऑफकोर्स रिजर्व कैपिटल से कैपिटल लॉस राइट ऑफ नहीं किया जाता, किससे किया जाता है? कैपिटल रिजर्व से राइट ऑफ किया जाता है। तो ये क्वेश्चन वन मार्क में भी गाइस बहुत पूछे जाते हैं। आई होप आपको क्लियर हुए होंगे, इसको अच्छी तरीके से समझना है। वन मार्क में एमसीक्यूज में गाइस ये थ्योरी पार्ट पूछा जा सकता है। और अगर कुछ चीज़ नहीं समझ आई है तो youtube और इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी Tabita Massey पूछ सकते हो। और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर ज़रूर करना है गाइस, और चैनल को सब्सक्राइब करना है फॉर मोर वीडियोस, और, और अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स भी करने हैं। Thank you.